सो मैंने एक नई फाइल बना लिया है जिसका मैंने नाम दिया है movie demo यह है हमारा फाइल अब प्रोग्राम करते हैं तो इसको हम रहने देते हैं उपर चलते हैं तो इंपूट हमें लेना है तो इंपूट जावा डॉट यूटल डॉट एस्ट्रिक दैन क्लास का नाम क्या बुला था है कोस्चन देखो क्लास का नाम बुला है define a class name movie magic अब इस कोस्चन को ध्यान से समाझना इस तरह कही कोस्चन हमेशा बोट में आता है हमेशा जैसा बोल रहा है बस करते जाओ ऐसे कोस्चन बहुत सिंपल होता है movie magic और इसमें क्या बोला है instance variable और data members मतलब global variable तो क्या क्या global variable लेना है पहला year int type का ठीक है जो क्या करेगा movie का release year कौन सा है वो store करेगा दूसरा title जो क्या करेगा store करेगा movie का title और तीसरा rating यह क्या करेगा movie की rating store करेगा तो year integer type का है title string type का है और rating float type का है तो int year पहला variable दूसरा string का एस uppercase में होगा string title third variable float float हम किसी variable में अगर हमें point वाला number इस्टोर करना है तो उसके पहले हम float भी लिख सकते हैं और चाहें तो double भी लिख सकते हैं दोनों का यूज कर सकते हैं ठीक है तो confuse मत होना fine, यह हमारा हो गया, देखो इतना part हो गया, मतलब यह 15 नमबर का question होता है तुमने 4 number 2 हमिल गया, अब आते हैं member methods, ठीक है, चाहर नमबर नहीं, variable declaration पे दो नमबर Member method में पहला क्या, movie magic, पहला method तो यह actually, यह देखो, जो class का नाम है वही नाम है यानि कि यह method कौन सा method है, एक constructor हुआ, ठीक है और यह करेगा क्या, देखो लिखा भी है, default constructor, इतने से समझ में आ गया, कि यह variables नों की default value store करेगा, वही लिखाए आगे, to initialize numeric data, numeric data दो ही है, year और rating with zero and string data members with null, तो चलो, constructor बनाते हैं, कैसे बनाएंगे, variables के नीचे, constructor का कोई return type तो होता नहीं है, so public, फिर, constructor का नाम वही, जो हमारे class का नाम है, movie magic, parenthesis में कुछ नहीं होगा, क्योंकि default constructor है, और यह क्या करेगा, year को zero से, title को null से, और rating, flow type का है न, 0.0, यह हो गया, हमारे constructor हो गया, अगला method क्या बोला है, void accept, accept नाम का function, यह क्या करेगा, input लेगा, input क्या क्या लेगा, year, title, और rating, यह तीनों चीज़, तो simple है, इसके नीचे एक function बनाते है, इसके नीचे method बनाते है, इसके नीचे method बनाते है, अब यहाँ पर इसके नीचे एक हम function बनाते है, अब देखो method मतलब public, अब यहाँ वाइड होगा, मतलब function कुछ रिटर्न नहीं करेगा, अच्छा तेखो, वाइड हो कुछ भी लिखे हैं नहीं, क्योंकि मैंने बताया था इसके ना हाँ पुछ रिटर्न योट है, अब इसके नर ए रिटर्न अम तेख्यचे बनाते हैं, अब दिखे हैं अब यह भी रिटर्न तो से के नहीं को रिखता ही होगा, श्केनर फॉर स्क blijने लिख नित्यसद्ग के करिया को बीटर्न के वहाँ पोडों क्या करेगा, इसक यह हो गया, अब हमें input लेना है, तो एक message प्रिंट कर दो, system.out.println, enter the year, अब year variable किस type का है, देखो integer type का, तो year variable को क्या इस method के अंदर हम यूज कर सकते हैं, हाँ कर सकते हैं, क्यों, क्योंकि year variable global है, हर method के अंदर हम यूज कर सकते हैं, तो यहाँ पर year, assign with integer type का variable है, तो input कैसे लेंगे, sc.nextint, fine, so अगला input क्या होगा, so system.out.println, enter the title, तो यहाँ variable किया था, string type का हमारा title ना, so title assign, string type का input कैसे लेंगे, तो movie name में एक word हमान के चलते हैं, एक word name होगा, तो sc.next, ध्यान रखना, string type का input का इसे ही लेते हैं, जिन लोगों को string क्या होता है नहीं पता उनको बता दू, जो भी double quotation में लिखा होता हो, string है, यानि double quotation में space भी है, तो भी string है, अगर double quotation है one लिखा है, तो भी string है, double quotation में लिखा है hello, तो ये भी string है, series of character, written in double quotation, जैसे मैंने double quotation लिखा है, how are you, ये भी तुम कुछ भी लिख दो double quotation में, सब string है, तो अगर तु कोई variable है, मान लो x, अगर तुम्हें स्ट्रिंग स्टोर करना है, जैसे hello, तो ह-e-double-l-o, तो x में अगर तुमने hello store किया, तो कि एक string है, तो x के पहले क्या लिखना होगा, string, इस string data type है, ठीक वैसे ही, जैसे अगर एक variable है y, इसमें तुमने integer store किया है 10, तो i के पहले क्या लिखना होगा int, उसी तरीके से मान लो एक variable है b, इसके पहले क्या लिखना होगा float, या फिर double, तो यह सारे data type है, फाइन, आगे बढ़ते हैं, तो हमने इंपने, Sir, सर के string के लिए next line भी उस कर सकते हैं न, नेक्स्ट लाइन में हम multiple word enter कर सकते हैं, next क्या करेगा सिर्फ एक word को read करेगा, आया समझ में? Yes sir, Okay, तो accept क्या करेगा यहां दिया है न, store, year, title and rating, तीनो चीज़, तो हमें रेटिंग के इंपुट लेना है, तो यहां पर एक और message देते हैं, system.out.println enter your rating for the movie अच्छा अब rating किस type के variable है, float type का, तो rating assign with sc.next float, अगर double type का होता है तो next double, float का f देखो uppercase में है, ठीक है, यह हमारे accept function हमने बना लिया, तीसरा function क्या है, void display, अब देखो main logic इसे में लिखना है, display function क्या करेगा, display the title of a movie, movie का title प्रिंट करेगा, fine, दूसरा काम, end of message, based on rating, rating के basis पे message प्रिंट करेगा, message क्या होगा, इस side दिया हुआ है, अगर rating 0.0 से 2.0 के बीच में है, तो message प्रिंट करेगा, flop, अगर rating 2.1 से 3.4 के बीच में है, तो semi hit, अगर rating 3.5 से 4.5 के बीच में है, तो hit, अगर rating 4.6 से 5.0 के बीच में है, तो super hit, अब एक ऐसे करेंगे, तो इसके लिए हम use करेंगे if-else ladder का, I don't know तुम में से कितने लोग को if-else ladder मैंने नहीं बताया है, कितने लोग को if-else ladder मैंने नहीं बताया है मैंने? सबको आता है if-else ladder? यह सर, अंशिका आता है? अंशिका आता है? यह सर भाई कोई भी जूट मत बोलना है मैं बता रहा हुए हुए अपना loss कर होगा, मेरा कोई नहीं नुकसान होगा है, यह अदे नहीं कोई जूट बोला तो फाइन, तो हम डिसका, अंशिका हाता है तुम्हें नहीं बोल रहे हैं, सबको बोल रहे हैं, ठीक है कि कोई भी जूट मत बोलना, ठीक है? क्लियर हुआ? तो यह देखो, यह हमारा display function है, इसका return type क्या है? void, दिया हुआ है पूरा यहाँ पर, head दिया हुआ है function का so void, function name क्या है हमारा? display so display अब यह display करेगा, सबसे पहले क्या display करेगा? तो चलो, display करने से पहले हम निकाल लेते हैं, कि message क्या print करना तो क्या है? rating अगर 0.0 से 2.0 के बीच में है, तो मैं print कर देना है message flop तो हम लिखेंगे, if rating किस में user ने enter किया है? rating variable में तो यहाँ पे लिखेंगे, if rating greater than equals 0.0 ठीक है? और फिर conditional end conditional end क्या होता है? पता ही होगा सबको, नहीं पता तो भी बताऊंगा यहाँ पे 0.0 के जगह जीरो बस लिखो अगर यह तो अगर यह true हो गया, तो इस if के अंदर हम एक message प्रिंट कर देंगे system.out.println क्या message था हमारा? flop ठीक है? अब देखो, end क्या करता है? जो end मैंने लगाया है अगर यह दोनों expression true होगा, पहला भी true और rating less than equal to पर दूसरा भी true. अगर दोनों true हुआ तभी पुरा इफ true होगा, end यही करता है अगर एक भी false होगया तो पूरा false अगर यहां पर हम conditional और लगाय होते है तो यह क्या करता है? अगर दोनों में से एक भी true हो गया तो पूरा if हमारा true हो जाएगा, ठीक है? तो यहां पर हमारा conditional end रहेगा तो मतलब यहां पर होगा क्या? कि रेटिंग में सपोज यूजर ने एंटर किया 1.5 तो अब देखो यहां पर जो if हमारा true होगा कि false होगा? पहला condition rating greater than 0 true rating में 1.5 है और दूसरा condition rating less than 2.0 यह भी true है दोनों true हो गया, मतलब if true हो गया computer if के अंदर आएगा और print कर देगा system.out.println flop यहां पर मैंने braces नहीं लगाया है क्योंकि if-else ladder में braces नहीं लगाते हैं अब if के बहार आएंगे फिर else और else के बाद फिर से if अब इसमें फिर से condition होगा अब दूसरा देखो अगर rating 2.0 से लेके 3.4 है तो मतलब if rating less than equals to 2.1 और and क्या था 3.4 rating less than equal to 3.4 यहां कुछ गलत हुआ है क्या हां सॉरी यह greater than equal to 2.1 अगर rating 2.1 से बढ़ ज्यादा या उसके बराबर है और 3.4 से कम और या उसके बराबर है तो हम क्या print कर देंगे system.out.println क्या है message हमारा? semi hit semi hit okay फिर से अब इसका भी if का else होगा else के हैं फिर से इफ होगा if में message देते हैं if rating अब क्या है अगर 3.4 के बराबर या उससे ज्यादा और 4.5 से कम या उसके बराबर if rating greater than equals to 3.5 conditional and rating less than equals to 4.5 अगर है true हो गया तो हम print कर देंगे system.out.println और इसमें message देंगे क्या है message हमारा hit okay fine फिर से else और else में फिर से if और यहां पी क्या है 4.6 से 5.0 तो super hit so if rating greater than equals to 4.6 conditional and rating less than equals to 5.0 तो तो उस case में system.out.println super hit उसके बाद last में एक और else होगा जिसके अंदर कोई if नहीं होगा यह किसलिए होगा अच्छा मान लो user ने rating अगर 5 के ऊपर enter कर दिया तो 5 के ऊपर user कुछ भी enter करेगा तो computer last और else में आ जाएगा वहां print कर देंगे system.out.println और यहां दे देंगे invalid input यह हमारा हो गया यह logic हमारा हो गया rating निकालने का अब देखो यहां पर हो क्या रहा है सबसे पहले समझ लो इस फेल्स लेडर काम कैसे करता है अगर हमारे पास multiple condition है और हर condition पे अलग-अलग work perform करना है तो उस case में हम if-else ladder की उज़ करते हैं सबसे पहला हमने पढ़ा था if-else if-else मैंने सब को बताया था if-else क्या होता है कि if कुछ condition दिया है अगर एक condition true C हो गया तो जो इफ के अंदर लिखा एक्जिट होगा नहीं तो computer else में जाएगा जो else के अदर लिखा हो execute होगा एक condition के लिए एक condition अगर एक condition true हुआ- तो computer if के अंदर जाएगा perform करेगा false वा तो else के अंदर जाएगा but अगर माननो तुमारे पास multiple condition है, 5-6 condition, हर condition पे अलग-अलग work perform करना है अगर पहला condition true हुआ तो कुछ और work perform करना है, second true हुआ तो कुछ और work perform करना है, third true हुआ तो कुछ और work perform करना है तो उसके लिए if else ladder होता है, if else ladder का syntax क्या होगा, if, if में condition, अगर a condition true हुआ तो if का statement एक्ज़िक्यूट होगा, नहीं तो computer else में आएगा और जब else में आएगा, तो else के अंदर फिर safe मिलेगा, जिसको में else के बगल में लिखते हैं, इसमें फिर a condition होगा अगर एक अंदिशन ट्रू हुआ तो इस इस के अंदर वाला statement इुग्ज़ीट होगा और अगर एक अंदिशन फॉल्स हुआ तो इस वाले इस के अल्स में आएगा और इस एल्स के अंदर, मतलब तुम चाओ तो एसे लिख सकते हो else के अंदर फिर से एक if होगा बट इसको हम ऐसे लिखते नहीं है इसको हम if कहा लिखते हैं else के जस्ट बगल में तो else फिर से if इसके अंदर फिर से condition condition टू हुआ तो फिर से statement execute होगा यह पूरा चलता रहेगा तुम्हें जितना condition लगाना है और एक दम end में else, अब else में कोई if नहीं होगा अब यहां पर जो भी तुम्हें स्टेटमेंट execute करना है सो अब यहीं पे देखो अगर मान लो user rating में अंटर करता है 1.5 तो rating greater than equal to 0 true और rating less than 2.0 यहीं true तो computer if के अंदर आएगा प्रिंट कर देगा system.outdoor फ्लॉप फ्लॉप प्रिंट कर दिया अब जब if true हो गया तो computer तो इस else के अंदर जाएगा नहीं और else के अंदर गया है नहीं तो नीचे का कुछ भी एग्जिक्रूट नहीं होगा अच्छा, computer अगर मान लो user ने 3.2 एंटर किया तो तो रेटिंग ग्रेटर देन जीरो ट्रू रेटिंग लेस देन 2.0 भाई ये तो फ्लॉप हो गया क्योंकि रेटिंग में 3.2 है तो दो कंडिशन में से एक फॉल्स तो कंडिशनल एंड लगा है पूरा एफ फॉल्स हो जाएगा पाइण से hungry हुल्स हो गया कम्प्यूटर एल्स माय तो फिर से it में फिर एप्टरेशन में कितना एक येफ एक तो पहला कि एटिंग वैक निचेट कितना है तो तो पहला कंडिशन तो तो तू पहला कंडिशन तो दू भाई दूसरा रेटिंग लेस्दा थैANS ॥ूभ और फिर नीचे का execute नहीं होगा, ठीक है, उसके बाद, अगर मालो user ने 6.0 एंटर कर दिया, तो rating greater than 0 true, but rating less than 2.0 false, तो computer else में याएगा, फिर दूसरा if, rating greater than 2.1 true, but rating less than 3.4 false, तो फिर else में याएगा, फिर अगला if, rating greater than equal to 3.5 true, but rating less than equal to 4.5 false, तो यह पूरा false, तो इसमें कोई कंडिशन है नी, प्रिंट कर देगा, तो यह तो हमारा हो गया, rating का output यहाँ से आजाएगा, अब हमें क्या प्रिंट करना था, तो इसमें इस के ऊपर, system.out.println, एक मैसेज दे दो, title of the movie is plus title, और क्या था? year of release ना, so system.out.println, movie, released in the year, plus year, done, हो गया, समझ में आया सबको, program? yes, sir. यह main बन गया, और main में अब क्या करोगे, normal, तो मैं अगर उपर class का नाम क्या था? movie magic, so movie magic, ob assign with new movie magic, यह हो गया, हमारा object बन गया, यह हमारा constructor कॉल हो जाएगा, अब सबसे पहले किस function को कॉल करोगे, accept function को, क्योंकि सबसे पहले तो input लेना होगा, तो ob.accept, फिर किस function कॉल करोगे, display को, तो ob. display को, तो ob. display, हो गया, program. सब को समझ में आया है? यह सर्थ. नोट कर लो, अगर किसी को नोट करना है तो. यह?